नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, पिछले एक महीने के अंदर अंदर this is the third time जबकि तेजस सुर्खियों में आया है एंड this time also एक बहुत ही अच्छी डेवलपमेंट हुई है। तेजस का जो मार्क टू है उसकी अगले साल तक रोलिंग आउट होने वाली है, ऐसा रिसेंटली HAL के चीफ आर माधवन जी ने एक इंटरव्यू में कहा। यह इंटरव्यू कल ही हुआ है, जैसा कि आप देख सकते हैं जनवरी थर्टी फर्स्ट की द हिंदू की ये न्यूज़ है, tejas mark 2 to roll out next year. और साथ ही में इन्होंने ये भी बताया कि उसकी जो हाई स्पीड ट्रायल्स हैं ये 2023 में हम स्टार्ट कर देंगे। Not only this, इन्होंने इंटरव्यू में साथ ही में जो इंडिया का अपना फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है उसको लेकर भी बताया कि क्या अपडेट है, उसके लिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, HAL ने क्या मॉडल सोचा है। इन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में आपके साथ हम चर्चा करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। याद रखिए अपनी क्वेरीज को आप मुझे इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। StudyIQ ऐप को यदि आपने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज़ इसको डाउनलोड कर लीजिए from the Google Play Store. और ऐप पे आपकी यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए we have launched an exclusive course जिसमें कि हम पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है। एंड जो बच्चे 2021 की यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं वो इस कोर्स को बाय करना बिल्कुल भी ना भूलें। राइट, सो जैसा कि आपको मालूम है, जस्ट कुछ ही हफ्ते पहले की बात है, दो तीन हफ्ते पहले की बात है, सेंटर की तरफ से बहुत बड़ा प्रोजेक्ट ऑर्डर दिया गया था फॉर 83 तेजस फाइटर जेट्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं centre clears rupees 48,000 crore deal. और ये वाला जो इतना बड़ा डील था इसकी वजह से तेजस को बहुत ज़्यादा बूस्ट मिला, क्योंकि ये तेजस के लिए सबसे बड़ा ऑर्डर माना जा रहा है। आप दे-, आप देख सकते हैं, in a major decision aimed at boosting the domestic aerospace industry, India approved a much awaited deal worth rupees 48,000 crore in order to procure 83 indigenously developed light combat aircraft Tejas. Right, यहां पर जो इसमें 83 तेजस को, अम, ऑर्डर दिया गया है, इसमें जो 73 तेजस हैं ये मार्क वन ए है और जो 10 है ये मार्क 1 है। हम डिफरेंस की बात करेंगे, मार्क 1 और मार्क वन ए में क्या डिफरेंस है एंड इसके बाद मार्क 2 के साथ इसकी तुलना कैसे होती है, इन सभी चीज़ों की चर्चा भी आपके साथ करी जाएगी। नाउ जैसे ही ये हुआ था, सेकेंड टाइम तेजस सुर्खियों में आया था जब HAL के चीफ माधवन जी ने जनवरी 24 को ये इंटरव्यू हुआ, उन्होंने कहा कि कई सारे देश हैं जो कि आगे जाके तेजस एयरक्राफ्ट को प्रोक्योर करने में रुचि दिखा रहे हैं। इसका मतलब कि इसके साथ-साथ हमारा जो तेजस का एक्सपोर्ट पोटेंशियल है वो भी काफी ज्यादा बढ़ रहा है। Now the third time it has come in news, जहां पे आप देख सकते हैं तेजस के मार्क 2 की रोलिंग आउट की खबर सामने आई है। यहां पर बिफोर we begin सबसे पहले हमें तेजस के मार्क 1, वन ए और मार्क 2 के बारे में थोड़ा बहुत समझना होगा। ये देखिए, ज़्यादा जानकारी अभी सामने नहीं आई है, लेकिन जितना हमें मालूम है उतना हम आपको बता रहे हैं। तेजस मार्क 1 और मार्क वन ए में अगर आप देखें काफ़ी बड़ा डिफरेंस था। सबसे पहली बात तो मिड एयर रिफ्यूलिंग, यानी कि जब हवाई विमान हवा में होता है उस टाइम पे उसकी रिफ्यूलिंग तेजस मार्क 1 में नहीं हो सकती है, लेकिन मार्क वन ए में हो सकती है, जो कि बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी एज इसको देती है। इनफैक्ट आपको बताना चाहूँगा जो, अ, इसका कॉम्पिटिटर है चाइना का जे एफ सेवनटीन, उसमें भी ये वाला प्रोविजन अवेलेबल नहीं है, वहां पर भी मिड एयर रिफ्यूलिंग नहीं हो सकती है। सेकेंड बात करें रेडार की, और ये सबसे बड़ी डेवलपमेंट मानी जाती है रेडार की, जिसके आधार पर मैं आपको कुछ और भी इसमें ऐड ऑन करूंगा। जो रेडार होता है, ये जो तेजस मार्क 1 था इसमें पेसा रेडार था और मार्क वन ए में एसा रेडार है। पेसा और एसा में क्या फर्क होता है? पेसा का मतलब होता है पैसिव, एसा का मतलब होता है एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैंड अरे। जो पेसा रेडार होता है ये ज़्यादा मैनूवरेबल नहीं होता, यानी कि इसमें आप अपने एनिमी को ज़्यादा चकमा नहीं दे सकते हैं, लेकिन एसा रेडार में ये वाली चीज़ भी आपके पास उपलब्ध है। इनफैक्ट सबसे बड़ी डेवलपमेंट मार्क 1 और मार्क वन ए के बीच में इसी चीज़ को मानी जाती है। अगर ये चीज़ को हटा दें तो ऑलमोस्ट मार्क 1 और मार्क वन ए में ज़्यादा फर्क नहीं है। इसके बाद external self projection jammer pod होता है, जो कि आपके अगेन वो आपके डिफेंस के लिए होता है, तो ये भी चीज़ इसमें नहीं थी, ये चीज़ भी इसमें ऐड कर दी गई है। एंड बीवीआर मिसाइल को फायर करने की जो कैपेबिलिटी है वो भी मार्क 1 में नहीं थी, जो कि मार्क वन ए में दे दी गई है। सो यहाँ पे हमने समझा कि मार्क 1 और मार्क वन ए में क्या फ़र्क है। अगर हम इन्हीं सब चीज़ों की बात करें तो देखिए मार्क 2 को लेके ये सब चीज़ें तो प्रोवाइड करवाई ही जाएंगी, इस चीज़ में कोई दो राय नहीं है। लेकिन this is not what separates mark one A from mark 2। What exactly separates one A from mark 2, यहां पे आपको उसको देखने को मिलेगा। देखिए ये भी आपका लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, ये भी आपका लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, लेकिन ये आपका मीडियम वेट एयरक्राफ्ट है, राइट। जो आपके लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हैं इसमें भारत का जो लक्ष्य था वो ये था कि हम आगे जाके मिग 21 को रिप्लेस करने वाले हैं, जिसका वेट अप्रॉक्सीमेटली 5000 से 5200 किलोग्राम के आसपास होता है। और ये हमारा मकसद इसीलिए था ताकि हमारी जो निर्भरता है वो मिग्स के ऊपर कम हो सके और हम अपने खुद के द्वारा बनाए हुए विमानों को इस्तेमाल कर सकें। लेकिन जो तेजस का मार्क 2 है ये मीडियम वेट कैटेगरी में फॉल करता है, जिसमें कि जैगुआर, मिराज 2000 और मिग 29 को हम रिप्लेस करना चाहते हैं। इसमें अगर आप देखें जो जैगुआर है ये अप्रॉक्सीमेटली 7000 केजीज का होता है, जो मिराज 2000 है ये अप्रॉक्सीमेटली 8000 किलो का होता है, और जो मिग 29 है ये अप्रॉक्सीमेटली 11000 किलो का होता है। सो तेजस मार्क 2 की सबसे खास बात यही है कि ये एक मीडियम वेट का फाइटर एयरक्राफ्ट है, and that is what will make this a very very different project from the mark one A. इतनी जानकारी हम आप, हमारे पास थी जो कि हमने आपको बता दी, लेकिन बड़ी बात यह है जो कि अब मिस्टर माधवन के द्वारा बताई गई है कि इसकी जो रोलिंग आउट है ये अगले साल के अगस्त सितंबर तक हो सकती है।
And that the first flight will take some time. लेकिन इन्होंने ये भी बताया है कि the first high speed trial will start in 2023 and हम ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 2025 तक हम इसकी कमर्शियल प्रोडक्शन भी स्टार्ट कर देंगे। सो देखिए, अच्छा लगता है सुन के ऑब्वियसली, बिकॉज तेजस का जो प्रोजेक्ट था भारत में 1980 में शुरू हुई थी, लेकिन अब finally things are looking good for Tejas और मार्क 1, वन ए और मार्क 2 भी अब बहुत जल्दी से पाइपलाइन में डाल दिया गया है। इसके अलावा जितनी स्पेसिफिकेशंस हमने आपको बताई, इसके अलावा कुछ स्पेसिफिकेशंस हमें माधवन जी ने अपने इंटरव्यू में नहीं बताई। उन्होंने केवल इतना बताया है कि ये मार्क वन ए के ऊपर थोड़ा और इम्प्रूव्ड वर्जन डेफिनेटली होगा। ऑब्वियसली जब एक मीडियम वेट फाइटर एयरक्राफ्ट आप बना रहे हैं तो आपको इम्प्रूव तो करना ही पड़ेगा। इसमें अगर हम बात करें रेंज की, पेलोड कैपेबिलिटी की, बिगर फ्यूसलेज की, longer range, better maintainability, greater load carrying capability, ये सब चीज़ें तो ऑब्वियसली इसमें ऐड होने ही वाली हैं, राइट। यहाँ पे इन्होंने ये भी बताया है कि वेपन पैकेज जो है ये इंप्रूव ज़रूर होगा, लेकिन क्या होगा ये चीज़ें अभी सामने नहीं आई हैं। आप यहाँ पे इस नोट को ध्यान रखिएगा, मैंने बताया है कि कोई भी प्रिसाइज स्पेसिफिकेशंस अभी तक रिलीज नहीं करी गई हैं। सो यहाँ पर कोई भी अगर आपको बताता है तो they are probably fooling you, because अभी तक एग्जैक्ट स्पेसिफिकेशन सामने नहीं आई हैं। बट इस इंटरव्यू की एक और बड़ी अच्छी बात थी, उन्होंने इस इंटरव्यू में बताया कि भारत का जो अपना खुद का फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है उसको भी हम पाइपलाइन में डालने की बात कर रहे हैं। I am sure आपने ये वाली चीज़ सुनी होगी या देखी होगी, HAL का एक बहुत ही एम्बिशियस प्रोजेक्ट मैं इसको कहूंगा, आमका के नाम से, एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, जिसके चलते भारत अपना फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट बनाना चाहता है। फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट की बात करें तो दुनिया में जो फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट्स हैं, आई, I am sure आपने नाम सुना होगा एफ ट्वेंटी टू का, या फिर आपने नाम सुना होगा एफ थर्टी फाइव का। ये दोनों ही यूएस के एयरक्राफ्ट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा एडवांस्ड हैं। अभी तक भारत के पास किसी भी प्रकार का फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट एग्जिस्ट नहीं करता है, हमारी वायुसेना के पास भी नहीं है। लेकिन आगे जाके हमारी ये कोशिश है कि हम इसको अब अपने ही घर पे बनाना चाहते हैं। इनफैक्ट रशिया का जो बहुत फेमस फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट है that is Sukhoi 57, वो भी हमने अभी तक प्रोक्योर नहीं किया है। तो इसी के चलते हमारी कोशिश ये है कि हम आगे जाके अपना एयरक्राफ्ट खुद ही बनाएंगे। इसके लिए उन्होंने बताया है कि हमारी जो अप्रॉक्सीमेट कॉस्ट आने वाली है that is approximately five billion dollars. और इन्होंने इसमें साथ में एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ बताई है कि इस पूरे प्रोजेक्ट को लागू करने के लिए हम एक स्पेशल पर्पस व्हीकल खड़ा करने वाले हैं जिसमें कि प्राइवेट सेक्टर के प्लेयर्स को भी इंक्लूड किया जाएगा। और ये बहुत बड़ी बात क्यों बन जाती है इसको अब समझते हैं। देखिए, जो एसपीवी है, जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है, इसका सबसे बड़ा फायदा यही होगा कि अगर सरकार एक प्राइवेट सेक्टर को, अ, इसमें बड़ा रोल दे रही है, इसके चलते सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जो प्रोसीजरल डिलेज होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे, काफ़ी रिड्यूस हो जाएंगे। मोर इंपॉर्टेंटली इन्होंने ये भी कहा है कि ये स्पेशल एसपीवी।
इस तरीके से बनाया जाएगा कि सीएजी के द्वारा इसकी ऑडिट भी हो सके। सो, इस चीज़ को लेके काफ़ी होपफुल है ये कि प्राइवेट सेक्टर की अगर हम पार्टिसिपेशन देखते हैं तो आगे जाके हमारा जो फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट का प्रोजेक्ट है ये काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ सकता है। इसको लिए, इसको लेकर भी इन्होंने थोड़ी सी टाइमलाइन बताई है। ये मान रहे हैं कि प्रोटोटाइप 2026 तक रेडी हो जाएगा और प्रोडक्शन 2030 तक जो है शुरू हो सकती है। और इसीलिए इन्होंने यहाँ पे कहा है कि we want the private players to have a slight majority so that it does not become a government entity. He has been very very clear when he says this कि हम इसको एक सरकारी एंटिटी की तरह नहीं चलाना चाहते, हम चाहते हैं प्राइवेट प्लेयर्स इसको चलाएं सो दैट ये चीज़ तेजी से आगे बढ़ सके। सो ऑल इन ऑल मैं समझता हूँ हमारी वायुसेना, हमारी आर्मी के लिए एंड मोर इंपॉर्टेंटली हमारी जो डोमेस्टिक एरोस्पेस इंडस्ट्री है, हमारे HAL के लिए बहुत ही अच्छी खबरें सामने आ रही हैं। एंड अब अब लग रहा है कि आगे जाके इंडिया वाकई में इन चीज़ों को लेके आत्मनिर्भर हो सकता है। इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay.